अब वैसे तो ये बिल्कुल होना नहीं चाहिए था, क्योंकि किसी भी एक छात्र के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का अधिकार किसी को नहीं है। अब आप खुद सोचिए कि नीट का पेपर जो पूरे देश में दो बजे से स्टार्ट होकर पाँच बजकर बीस मिनट पर समाप्त होने वाला था, अगर आपके साथ अगर ऐसा हो जाए कि वो आपका पेपर शाम को पाँच बजे स्टार्ट हो रहा और साढ़े सात बजे आपसे ओ एम आर शीट ले ली जाए, फर्स्ट ऑफ ऑल आप कितने टेंशन में होंगे। तो ऐसा हुआ है छत्तीसगढ़ में राजनांदगांव के एक एग्ज़ाम सेंटर में, दिल्ली पब्लिक स्कूल डीपीएस में एग्ज़ाम हॉल में 26 हिंदी मीडियम के छात्र बैठे हुए थे और इन्हें सबसे पहले तो इंग्लिश में पेपर दे दिया गया, जिसमें दोनों साइड में इंग्लिश लैंग्वेज में ही पेपर होता है, और जबकि हिंदी मीडियम में का जो पेपर होता है उसमें एक साइड में हिंदी में और दूसरी साइड में इंग्लिश में पेपर होता है। एनीवे, वो पेपर देने के बाद जब छात्रों ने कंप्लेन किया है तो उनका पेपर वापस ले लिया गया और उन्हें वेट करने के लिए कहा गया और पाँच बजे शाम को उनको पेपर दिया गया है और उसके बाद साढ़े सात बजे, जैसा कि छात्रों ने मुझे बताया, और अगर ये बात सही है तो NTA को डेफिनेटली इससे रिलेटेड संज्ञान लेना चाहिए। कुछ छात्र और भी कंप्लेन कर रहे हैं, हो सकता है कि आपके साथ भी ऐसी कोई दिक्कत हुई हो जिससे कि आपका एग्ज़ाम प्रभावित हुआ हो। ये कोई छोटी-मोटी बात नहीं होती है, आपके कैरियर का सवाल होता है। और पहली बार मैं ऐसी घटना सुन रहा हूँ कि एग्ज़ाम ख़त्म होने के टाइम पे एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है और सिर्फ ढाई घंटे में ऑलरेडी तीन घंटे बीस मिनट कम पड़ जाते हैं। बहुत सारे छात्र नीट का पेपर देने के बाद ये कंप्लेन कर रहे हैं कि उनके साथ उन्होंने टाइम मैनेज नहीं कर पाए या उन्होंने टाइम मैनेजमेंट में दिक्कत हुई तो इसलिए पूरा पेपर सॉल्व नहीं कर पाए, तो वो बात अलग होती है, लेकिन प्रॉपर आपको तीन घंटे बीस मिनट का टाइम मिलना चाहिए था। टोटल दो सौ क्वेश्चन थे, भले ही एक सौ अस्सी आपको अटैम्प्ट करने थे, लेकिन तीन घंटे का टाइम भी इसके लिए कम होता है। तो यदि आप में से किसी छात्र के साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। बाकी मैं उम्मीद करता हूं कि जिन छात्रों ने एग्ज़ाम अच्छे तरीके से दिया उनका डेफिनेटली पेपर अच्छा गया होगा। फिर वो पेपर कैसा था, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का, हम लोग सब्जेक्ट वाइज डिस्कस करने वाले हैं। इस साल के जो कट ऑफ होने वाले हैं स्टेट के लिए, छत्तीसगढ़ स्टेट के लिए या साथ ही साथ जो ऑल इंडिया के लिए जो कट ऑफ होने वाले हैं उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। फिर एग्ज़ाम के बाद आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, लाइक अगर आप अभी फ्रेशर हैं, ट्वेल्थ क्लास में हैं, या फिर आपने ड्रॉप लिया हुआ था और आपने एग्ज़ाम दिया हुआ था, तो फिर आपके पास कौन-कौन से ऑप्शन खुल जाते हैं नीट एग्ज़ाम के थ्रू। तो इन सारी चीज़ों पे हम लोग डिटेल डिस्कस करेंगे। तो आज मैं आपको ज़्यादा टेंशन नहीं दूंगा, ऑलरेडी ये बहुत ही चिंताजनक बात है, टेंशन वाली बात तो है ही। उन छात्रों के साथ अभी उनको कैसा लग रहा होगा कि बाकी सभी छात्र तीन घंटे बीस मिनट का पेपर दे रहे हैं और ये सिर्फ दो घंटे तीस मिनट में पेपर सबमिट कर रहे हैं। और वो साइकोलॉजी को आप समझिए, उस समय उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मेरा कहना यह है कि सिर्फ नंबर ऑफ़ एग्ज़ाम सेंटर बढ़ा देने से, और अगर आप प्रॉपर तरीके से सभी सेंटर में एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं पा रहे हैं, कर पा रहे हैं, या आप इन्विजिलेटर को प्रॉपर तरीके से ट्रेनिंग नहीं दे पा रहे हैं, देखिए ये किसी के भविष्य का सवाल होता है। हर स्टूडेंट, चाहे उसने प्रिपरेशन करके एग्ज़ाम दे रहा हो या फिर वो नहीं भी किया हो प्रिपरेशन, ये मैटर नहीं करता, लेकिन किसी भी छात्र के भविष्य के साथ खेला नहीं जा सकता। तो अब NTA क्या संज्ञान लेता है, अगर ऐसे बहुत सारे कंप्लेन आएंगे तो क्या NEET 2022 का एग्ज़ाम फिर से होगा रिपीट, या फिर कुछ इनके लिए सॉल्यूशन दिया जाएगा, इनका री एग्ज़ाम कराया जाएगा। जो कुछ भी है जल्दी होना चाहिए, क्योंकि इन सब कारण से रिजल्ट डिले होता है, रिजल्ट डिले होता है तो काउंसलिंग डिले होती है और सारे प्रोसेस फिर लेट हो जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि इन छात्रों के साथ भी अच्छा हो। छब्बीस स्टूडेंट थे, ठीक है, किसी ने दो तीन साल ड्रॉप लेके भी प्रिपरेशन किया होगा, तो ये बहुत ही गलत हुआ है। So that's all for this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.